असलाम वालेकुम सुना था के देहत सुनहरी है दिली समंदर से खामोश गहरी है दिली मगर एक मा की सदा सुनना पाए तो लड़ता है गुमगी है बहरी है दिली वो आखो में अश्को का दर्या समेते वो उम्मीद का एक नजर्या समेटे यहां कहे रही है वहां कहे रही है तरकर करे एक मा कहे रही है नहीं पूछता है कोई हाल मेरा कोई लाक दे दे मुझे लाल मेरा से साथ हुआ इसा इस जब आपको पता चला तो किस नासे आपको पता चला जब आपका शोड़ाया बोता एफ़ी जोड़ को मिला नहीं रौट कोई जंगल में जूड़ा आट दें ताम डूंटारे जूड़ा पिर अमने बोला कोई उठा गए लेगे वो जो लड़की शर्क की बच्चे शत्य उठाने वाले थी उठाने वाले थी ओ लेगे फिर वहाँ वाम को डेड़ बाली मिला फिर आमको बिसाथ हो गे गए इन नहीं ऐसे किया तमाम उम्र का हिसाब मांगती है ये जिन्दगी ये मेरा दिल कहे क्या ये खुद से शर्मसार है नमस्कार मैं हो गायचु गुपता और आप देख रहे हैं SPN 9 News ये जो शेव मैंने पढ़ा वाकई शर्मसार है हम जो जम्मो कश्मेर के कटवा जिले में वारदात सामने आई है शर्मानी चाहिए हमें हमें क्या देश के हर एक शक्स को शर्मानी चाहिए चाहे वो नेता हो चाहे वो एक आम इनसान हो चाहे वह बहुत खास लोग हो चाहे कोई भी हो हर हिंदुस्तानी को इस पक्स शर्मानी चाहिए जिस तरह से जम्मो कश्मीर के कटवा जिले में एक मा प्रश्री स्तीफा देते हैं विजेपी अपना राग गाती है पीडिपी अपना राग गाती है पी अमोधी पर चड़कर बयान देते हैं दोश्यों को बक्षा नहीं जाएगा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पेटियां देवियों के समान है दूलन ही दहेज है शाद ये देखा गया है कि जो हम कहते हैं वो हम करते नहीं और जो हम करते हैं वो हम कहते नहीं यानि इनसान के हाथी के दाथ खाने के कुछ और दिखाने के कुछ सब ऐसे नहीं है लेकिन इस वक्त जो माहौल गर्माया हुआ है कठवा कान को लेकर सब ने इस कान ने हर इनसान को खु लेकिन यहां पर तो हर कोई है फिर तो दिखा जाए तो आज हम अरे ऐसा नहीं होना चाहिए तो होना क्या चाहिए। जंतर मंतर इंड़ागेट पर केंडल मार्च करके क्या कर लेंगे आप। इससे कुछ हो पाएगा। नेद्या कान में भी तो यह हुआ था। हर कान में ऐसा कुछ देखने को मिलता है। क्या होता है उससे। फिरदर्शन से थोड़ा बहुत अशर पड़ता है। लेकिन क्या रेप रुप जाते हैं, शायद नहीं, NCRB के आक्रल साब बताते हैं, हर घंटे में चाल लड़कों का रेप होता है, ये सिर्फ कागजी है, असल में सच्चाई तो बतानी कितनी भयानप होगी, तो सोचिये फिर, सोचिये, वाकई, वाकई सोचिये, मैं आप देश का हर नागरी के सोचे, कि अगर उसकी जहें, आपकी बच्ची होती, तो आपको कैसा लगता, नेताओं को सोचना चाहिए, अगर उनकी बेटी होती, तो उन्हें कैसा लगता, मैंने जब इस केस पर कई लोगों से उनके राय जा दी, उनसे बात की, तो उसमें निशकर्स के तो पर जो चीजे निकल कर आई, हो ये थी, कि राजनेता सिर्फ पड़ बोले बयान देते हैं, अपनी राजनिती चमकाते हैं, और अगर यही घटना, उनके किसी अपने के साथ हो जाती, तो शायर यहां जमीन आस्मान एक हो जाता, ये कहना है लोगों का, बकाइदा लोग होता है, लेकिन जब खुद को आती है, खुद पर बीठती है, हाँ भई, बाकरी इतना दर्द होता है, बाकरी, ये मेरा दिल क्या कहे, खुद से शर्म सार है, आज मुझे भी खुद पर शर्म आ रही है, क्या आखिर हम कर क्या रहे हैं, हम तो well educated हैं, आज मैं आपके सामने चाब education की बदलत camera पर बोल पा रही हूं, as an anchor, as a journalist, अपनी राय रख पा रही हूं, अपना आक्रोज दिखा पा रही हूं इस case पर, लेकिन कर क्या पा रही हूं मैं, क्या कुछ कर सकती हूं मैं, क्या कुछ कर सकते हैं आप, media का support बहुत है, निर्बैकांट में भी media ने अपन से बक्त बीता जाएगा, हम धीरे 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 शांत हो जाएगे, फिर कौन था कठवा कांट, कौन थी परी, क्या था नाव कांट, क्या थी उसमें BJP की भूमिका, क्या था PDP और BJP का अलायंस, क्या हुआ जम्मू कश्मीन में, सब आया राम और गया राम, लेकिन फि फिर वही हो अला, फिर वही गुस्सा, ये गुस्सा आपने सहेच कर क्यों रखा है, सिब दिखाने के लिए, दिखावा तो शायद हम और आप भी कर रहे हैं, आखिर करना क्या चाहिए, आखिर होना क्या चाहिए, एसी के कमले में बैट कर लोग, बड़ी बड़ी प्रेस के लोगों के जवाब दे रहे हैं, कई नेता सत्तधारी जो सरकार है, उनके कई नेता बयानबाजी कर रहे हैं, कॉंग्रेस पर ठीक राफोड़ते हैं, प्याम मोदी खुद अपने संबोधन में, पूरवटी सरकारों पर सारा ठीक राफोड़ते हैं, लेकिन प्याम मोदी वैश्वी इस्तर पर भारत की छवी बहुत अच्छी की है, लेकिन वो जिसना से कहतें, कॉंगर्स ने कुछ नहीं किया, वो थोड़ा सा गरत है, क्योंकि क्या यहां पर जो आप दिकास देख पा रहे हैं, क्या वो पीम मोदी के कारेकाल में हुआ है, शायद नहीं, कर्पिया सब की है, खाया तो सबने मिलकर है, भष्टाचारी तो सब है, अगर इतने सब पाक साफ हैं, तो फिर क्यों नहीं स्वीस बैंक से पैसा वापास आता है, जो वहां पर सब के पैसे जमे हैं, क्या सरकार को नहीं पता, क्या मोदी सरकार को नहीं पता, या फिर यूपिया को न कुछ ऐसा जरूर करें उन्हें बहुत बड़े फैसले लिए हैं अतिहासी फैसले लिए हैं नोडबंदी जियस्टी उन्हें बहुत से फैसले लिए हैं हला कि जियस्टी तो बहुत पहरे से चला रहा था नोडबंदी उन्हें ऐसा फैसला लिया रात रात कि उसने पुरा तहल मोदी की आलोशना नहीं कर रहे हैं लेकिन हां यहां पर जो सरकार की खामिया है वो गिनाने का काम मीडिया का जरूर है कॉंग्रिस में बहुत किया कॉंग्रिस कारिकार में निर्भया कांट सामने आया था तो कांट किस सरकार में सामने नहीं आते बीज्अपि को इसमें बिजस्वाब करक्षांगला कोड़ना कहीं से बिजएपी को फूरा धारोंडाण करना इस केस को लेकर वह समझ के नहीं आता हाला कि जिस तरेके से ये कांट सामने आ रही है उसपर सरकारे क्या कर रही है कि पहली सवाली सरकार UP example is अधारित…. लेकिन किसी लड़की के इज़त से सियासत में करेए, किसी लड़की के इज़त से खिलवार मत करेए, उसको फट बॉल मत बनाएए, आप ढखर से इसको मारेंगे और दूसरी पार्टी दर से मारेगे, क्योंकि यहां शायद अपनों की बात जब आती है, तो शायद तिर्क कुछ भी नहीं यादाता है आकि क्या हुआ जब मुकश्मीर में मैभुबा मुफ्ती ने आठ तीन से चार पुलिस ओफिसर्स को हटा दिया सस्पेंड कर दिया मंगेतर का बड़ा खुलासा हुआ मंगेतर ने कहा कि मैं आख में हांग डाल कर पूछूँगी कि तुमने जर्म किया है या नहीं मेरट के एक शक्स को बुलाया था इस कार्ण के लिए उसके घरवाले भी यहां पर आरोप लगा रहे है कि उनके बेटे को फसाया गया है उनका बेटा तो एक्जाम दे रहा था बगयादा उसके साइन है तो आखिर जाच में इसनी धूल मुल क्यों लेखे जा रहे है आखिर जाच इस तरह से क्यों हो रही है हम CBI की जाच पर सवाल नहीं खड़ा कर रहे है लेकिन जिस तरह से यह वाक्या सामने आया है कि इसमें जो एक आरोपी है उसके घरवारे साप साप कह रहे हैं कि वो वहाँ पर अपना एक्जाम दे रहा था तो कैसे उकठवा में हो सकता है तो अभी तो बहुत सी परदर परद चीजे खुलनी बाकी है अभी बहुत कुछ खुलेगा लेकिन यहाँ सवाल फिर से एक ही जगा आकर रुकेगा क्या यूँ ही होता रहेगा रेप कब बंद होगा रेप क्या हिंदुस्तान रेप की कंट्री बन जाएगा अगर हाँ अगर हाँ है इसका जवाब तो प्लीज आप यह बोलना बंद कर दीजिए बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ प्लीज आप बोलना बंद कर दीजिए बेटियां देवियों के समान है बेटी लक्ष्मी है और प्लीज आप यह बोलना बंद कर दीजिए कि दुलानी दहेज है बहुत से केस आ रहे हैं, कल हमारे पैसे फूटे जाय थी गोरापुड से, जहां पर एक विवाहिता को इसले माला गया क्योंकि उससुराल वालों की वो दहेज की मांग पूरी नहीं कर पा रहे थे, आप बकायदा हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वहां उसको इतनी बु एसी कुरीतियां, एसी प्रशन चले आ रही हैं, जिसको बदलाओ लाना जरूरी है, जिसमें, बदलाओ आगे कहां से, सोच से, जो उन्नाव कांट और कठवा कांट सामने आया, इसमें भी सब लोग कह रहें, जब तक सोच नहीं बदलेगी, मांसिता नहीं बदलेगी, तब घर बदलेगा, तो समाज बदलेगा, समाज बदलेगा, राज्य बदलेगा, और राज्य बदलेगा, तो देश बदलेगा, लेकिन बदलना हमें ही होगा, और शरुवात हमें खुद से करनी होगी, यूकि बुराइयां दूसरों में बहुत जल्दी नजर आती हैं, लेकिन अपने अंदर की बुराई किसी को नजर नहीं आती है। तो यहां से इस कान से आप सब सबाख लीजिए कि पहले अपने घर से शुरुवात करिए कि अपने घर में कैसे सुधारा जा सकता है। तब जाकर पूरा देश सुधरेगा। बताईए आप पुझे कमेंट बॉक्स के जरीए कि आखिर आप क्या सोचते हैं। आखिर आपको क्या लगता है। क्या होना चाहिए अब। क्या अब हद नहीं हो गई है। इंतहा हो गई है। मैं फिर से आपके सामने आऊंगी। कच्वा कान को लेकर बने रहिए आप SPNI NEWS के साथ। नमस्कार। करते हैं bon कर दो कर दो